नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे कि दोनों पैर के तलवों में जो झुनझुनाहट होती है, जलन होती है, ये प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। फिर ये जो जलन होती है पैर के तलवों में वो क्यों होते हैं, कौन से रीज़न से होती है, फिर कौन सी दवाइयाँ उसके लिए प्रिस्क्राइब की जाती है। तो डिटेल में स्टडी करते हैं आज के लेक्चर के अंदर और जानते हैं कि किस तरह से ये प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर सकें। तो ऐसे ही समझो कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं कि जहाँ पे आप, अ, किसी भी बीमारी के बारे में बेसिक सीख पाओगे, उसके सिम्टम्स क्या है, कोजेज, डायग्नोसिस, ट्रीटमेंट और कौन से मेडिसिन वगैरह यूज़ होती है। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अ, या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं कि जो दोनों पैर के तलवों में जो झुनझुनाहट होती है, जलन वगैरह होती है, तो ये क्यों होती है और कैसे यह प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले उसके हम बेसिक के बारे में समझे तो मेडिकल टर्म्स के अंदर उसको burning feet कहा जाता है कि जिसके अंदर क्या होता है कि आपके जो फीट होते हैं, पैर के जो तलवे होते हैं, वहाँ पे आपको बर्निंग सेंसेशन फील होते हैं, एज वेल एज टिंगलिंग जैसा वहाँ पे आपको फील होता है। जैसे कि यहाँ पे आप डायग्राम में देख रहे हैं कि जो स्पेशली, अ, जो फीट का रीजन होता है नीचे का, तो, अ, ये रीजन में स्पेशली आपको जो है वो, अ, जलन होती है, बर्निंग सेंसेशन जैसा फील होता है और झुनझुनाहट होती है कि जिसको हम शॉर्ट में, अ, टिंगलिंग होता है ऐसा, अ, कहते हैं। तो, अ, उसके सिम्टम्स हम देखें तो सबसे पहले क्या होता है कि जो पैर के तलवे हैं वहाँ पे आपको जलन होती है, तो ये एक मेन सिम्टम है ये, अ, प्रॉब्लम का, कि जिसको हम कहते हैं कि बर्निंग सेंसेशन जैसा होना फीट के अंदर। सेकंड सिम्टम्स हम देखें तो टिंगलिंग जैसा फील होता है कि जो तलवे है वहाँ पे आपको झुनझुनाहट जो है वो होती है। तीसरा सिम्टम हम यहाँ पे देखें तो, अ, नीडल प्रिक जैसा आपको फील होता है कि जैसे कि, अ, सुई चुभने जैसा एहसास होता है और कई बार हल्का सा दर्द भी रहता है वहाँ पे, कि जैसे कि कुछ बार वहाँ पे लॉस ऑफ फीलिंग जैसा फील होना, numbness जैसा फील होता है, बर्निंग सेंसेशन और टिंगलिंग, तो ये मेन सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। फिर अब जानते हैं उसके रीजंस वगैरह क्या है। तो सबसे पहला रीज़न यह है कि जो हमारे लेग्स होते हैं या फिर जो हमारे फीट होते हैं वहाँ के जो एरिया की जो न्यूरॉन्स होती है वो वीक होने लगी है या फिर वो न्यूरॉन्स जो है वो डैमेज होने लगी, जिसको हम नर्व डैमेज कहते हैं। तो न्यूरॉन्स के डैमेज के कारण ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। और सेकंड रीज़न हम यहाँ पे देखें तो जो पेरिफेरल न्यूरोपैथी का जो प्रॉब्लम होता है कि जिसके अंदर जो हमारी न्यूरॉन्स होती है उन एरिया में जो ब्लड फ्लो होता है वो रिड्यूस होता है और उसके कारण आपकी जो न्यूरॉन्स होती है वो डैमेज होने लगती है, जिसको सिंपल हम कहें तो न्यूरॉन्स का जो है वो डैमेज होना और न्यूरॉन्स के डैमेज होने से भी ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है कि जिसको हम पेरिफेरल न्यूरोपैथी कहते हैं मेडिकल टर्म्स के अंदर। तीसरा रीज़न है डायबिटिक न्यूरोपैथी। तो यहाँ पे आप डायग्राम में समझोगे तो इजीली समझ में आ जाएगा कि ये वह फर्स्ट वाली जो ये न्यूरॉन है वो प्रॉपर हेल्दी न्यूरॉन है, नॉर्मल न्यूरॉन है, पर नीचे वाली आप न्यूरॉन देखो तो वहाँ पे जो उसका एक्सॉन का जो भाग होता है तो वहाँ पे जो मायलिन है वो धीरे धीरे डैमेज होने लगता है और इस तरह से न्यूरॉन्स जो है वो डैमेज होने लगती है कि जो डायबिटीज़ के पेशेंट के अंदर ये धीरे धीरे आगे जाके होने लगता है कि जिनका डायबिटीज़ अच्छे से कंट्रोल में नहीं रहता, शुगर लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई रहती है, तो उनको आगे जाके ये डायबिटिक न्यूरोपैथी के प्रॉब्लम होते हैं। और ये न्यूरोपैथी में एक सिम्टम्स होता है कि आपके पैर के जो तलवे होते हैं वहाँ पे जलन होती है, झुनझुनाहट वगैरह होती है। फिर चौथा रीज़न है कि कोई पर्सन काफ़ी ज़्यादा शराब पीता है, काफ़ी हैवी अल्कोहल ड्रिंकिंग करता है, तो उसको भी आगे जाके ये प्रॉब्लम जो वो हो सकता है burning feet का। पांचवा रीज़न हम देखें तो विटामिन्स की डेफिशिएंसी, और उसमें भी स्पेशली हम देखें तो जो विटामिन बी ट्वेल्व है, बी फाइव है, B six and B nine जैसे जो विटामिन है उसके आपके शरीर के अंदर कमी है तो भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। फिर छठा रीज़न हम देखें तो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी, मतलब कि जिसको हम कहते हैं कि पोषक तत्वों की कमी है, तो ये स्पेशली होती है डाइट में से कि आप प्रॉपर हेल्दी डाइट नहीं लेते तो जो न्यूट्रिशंस आपको नहीं मिलते और न्यूट्रिशंस ना मिलने के कारण ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो ऐसे केसेस में आपको अच्छा हेल्दी डाइट लेना चाहिए कि जिससे ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो। नेक्स्ट जो रीज़न है वो है हाइपोथायरॉयडिज्म, मतलब कि जो अंडर एक्टिव थायराइड ग्लैंड हम कहते हैं कि जी आपके थायराइड ग्लैंड जो है वो प्रॉपर मात्रा में थायराइड हार्मोन रिलीज नहीं कर रही, तो भी ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकता है। फिर जो टीटीएस का जो प्रॉब्लम हम कहते हैं कि जिसको मेडिकल टर्म में टार्सल टनल सिंड्रोम कहा जाता है, और उसमें स्पेशली क्या होता है कि जो न्यूरॉन होती है और टार्सल टनल के अंदर जो पोस्टेरियर और टीबियल नर्व होती है वो अच्छे से काम नहीं कर रही है, वो धीरे धीरे डैमेज होने लगी है, तो भी आपको ये सिम्टम जो है वो डेवलप होता है कि जिसके अंदर आपके तलवों में जलन होती है, दर्द सा महसूस होता है, झुनझुनाहट वगैरह होने लगती है। नेक्स्ट है क्रोनिक किडनी डिसीज के जो पेशेंट होते हैं कि जिनके किडनीज धीरे धीरे खराब होने लगी है और जीएफआर की जो वैल्यू है वो उनके रिपोर्ट्स में काफ़ी कम आ रही है, तो उन लोगों को भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। और ना एक और रीज़न हम देखें तो जो एच I V AIDS के जो पेशेंट होते हैं उनके अंदर भी ये सिम्टम देखने को मिलता है, because उसकी जो दवाइयाँ होती है उनके साइड इफेक्ट के कारण भी पैर के तलवों में जलन होती है। तो अब बात आती है कि डायग्नोसिस कैसे किया जाए कि ये प्रॉब्लम का जो निदान है वो किस तरह से हो सकता है। तो सबसे पहले जो है वो ज़रूरी है पेशेंट के मेडिकल हिस्ट्री चेक करना कि पास्ट में उनसे कौन सी दवाइयाँ यूज़ की थी, कौन सी बीमारी है उसको। तो प्रॉपर जब पेशेंट काउंसलिंग होता है तो वहाँ पे आपको रीजंस वगैरह पता चलते हैं ये प्रॉब्लम होने के। सेकंड, फिजिकल एग्जामिनेशन वहाँ पे काफ़ी ज़रूरी बनता है कि स्पेशली आप जहाँ पे जलन हो रही है वो एरिया में प्रॉपर एक फिजिकल एग्जामिनेशन होता है, तो उससे जो है वो रीज़न पता लगा सकते हैं आप। तीसरा, जो पेशेंट के साइन एंड सिम्टम्स है कि जब आप उसके साथ काउंसलिंग करते हैं, बातचीत करते हैं, तो उस वक्त ये पता चलता है कि कौन से रीज़न से प्रॉब्लम हो रही है। फिर ब्लड एंड शुगर ब्लड के अंदर जो शुगर होती है उसका टेस्ट कराना ज़रूरी है कि जिसको हम ब्लड शुगर टेस्ट करते हैं या फिर यूरिन के अंदर भी कितनी शुगर आ रही है वो भी टेस्ट कराना ज़रूरी है। Because जैसे हमने देखा कि डायबिटीज़ के जो पेशेंट के अंदर भी एक सिम्टम डेवलप होता है और कई बार कुछ लोगों को पता भी नहीं होता उनकी शुगर लेवल जो है वो बढ़ने लगती है, तो उस वक्त ज़रूरी है कि उसका शुगर लेवल जो है वो प्रॉपर टेस्ट करके चेक करना कि जिससे एक रीज़न हमें पता चले। फिर अब बात आती है ट्रीटमेंट की कि ये प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया जाए। तो ट्रीटमेंट के हम अलग अलग ऑप्शंस देखते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, तो ठंडे पानी के अंदर जो है वो पैर को रखना है कि जैसे आप यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक टब के अंदर आपको अच्छे से पानी भरना है और फिर आपके पैर जो है दिन में दो या तीन बार उसके अंदर रखने होते हैं कि जिससे आपको जो है वो काफ़ी राहत मिलती है ये प्रॉब्लम के अंदर। तो जिसको हम कहते हैं कि कोल्ड वाटर बाथ लेना स्पेशली फीट के लिए। सेकंड यहाँ पे ऑप्शन बनता है कि उसी पानी के अंदर अब आप डालते हैं इप्सम सॉल्ट कि जिसको हम कहते हैं मैग्नीशियम सल्फेट जो कहा जाता है कि उसको आप उसके अंदर मिक्स कर सकते हैं और फिर सेम आपके पैर जो उसके अंदर रखने हैं कि जिससे भी ये प्रॉब्लम के अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है वो राहत मिलती है और ये दिन में एक बार या फिर वीक में एक बार आप कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन यहाँ पे बनता है कि उसी तरह से जो एप्पल साइडर विनेगर आता है उसका जो सॉल्यूशन होता है कि ये समझे कि आप एक एम एल जितना या फिर दस एम एल जितना लेते हैं और उसको थोड़े से पानी के अंदर या फिर टब के अंदर या फिर कोई बॉल के अंदर आप मिक्स कर दे हैं और फिर उसके अंदर आपके पैर जो वो भिगोते हैं तो भी ये प्रॉब्लम जो वो धीरे धीरे ठीक होने लगती है। और ये जो है वो वीक में एक ही बार करना चाहिए, ज़्यादा बार आपको ये प्रोसेस जो है वो नहीं करनी है। नेक्स्ट ऑप्शन हम यहाँ पे देखें कि टर्मेरिक की पेस्ट है वो आपको लगानी है कि जो तलवों के आसपास है और ऊपर का जो भाग है वहाँ के हल्दी जो है टर्मेरिक है उसकी पेस्ट वहाँ पे लगानी है कि जिससे भी ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होने लगता है। पांचवा ऑप्शन यहाँ पे हम देखें तो फुट की अच्छे से केयर करने के लिए आपको क्या करना है कि एक क्रीम आती है, फुट केयर क्रीम करके आता है हिमालय के, कि जिसके अंदर मेन इंग्रेडिएंट स्पेशली टर्मेरिक और उसके अलग अलग एक्सट्रैक्ट्स होते हैं, तो ये भी आप वहाँ पे तलवों में लगा सकते हैं। अब बात करते हैं मेडिसिन की कि कौन सी दवाइयाँ जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो अलग अलग ऑप्शन है वो आपको देख लेने कि ऐसा नहीं कि यहाँ पे मैंने दस ऑप्शन बताए तो दस से दस टैबलेट पेशेंट लेता है, उसमें से कोई एक ही लेनी होती है, पर अच्छे से आप अलग अलग ऑप्शंस को देख लें। तो सबसे पहला जो ऑप्शन रहता है वो है मैकोनर्व फोर्ट के टैबलेट का, कि जो यहाँ पे प्रिस्क्राइब की जा सकती है, कि जिसका डोज रहता है कि एक कैप्सूल लेनी होती है पर डे, और जब तक ये प्रॉब्लम सॉल्व ना हो तब तक ये पेशेंट जो वो ले सकता है कि मान लो तीस दिन तक, सिक्सटी डेज तक या फिर उससे भी ज़्यादा समय तक ये कैप्सूल जो है वो पेशेंट खा सकता है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पे बनता है ऑप्टीन्यूरन फोर्ट के टैबलेट है कि जिसके अंदर विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और बी ट्वेल्व रहते हैं, कि जैसे हमने यहाँ पे देखा कि एक स्पेशली रीज़न बनता है कि जो न्यूरॉन्स कमज़ोर होने का विटामिन के डेफिशिएंसी के कारण, तो वो प्रॉब्लम सॉल्व करेगी ये टैबलेट्स। तो उसका भी डोज सेम रहेगा कि एक टैबलेट जो दिन में एक ही बार लेनी होती है।
तीसरा ऑप्शन यहाँ पे है न्यूरोबियन फॉर्ट के टैबलेट का कि वो भी सेम डोज में ली जाती है। फिर चौथा ऑप्शन हम देखें तो न्यूरोबियन प्लस की भी टैबलेट आती है कि अगर आगे वाली मेडिकेशन आपने ट्राई कर ली फिर भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा तो एक ये ऑप्शन बनता है न्यूरोबियन प्लस के टैबलेट का कि जिसका डोज रहता है एक टैबलेट दिन में एक ही बार लेनी होती है। पांचवा ऑप्शन है वहाँ यहाँ पे मैक्स जी के कैप्सूल्स का कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जिसके अंदर गामा लिनोलिक एसिड रहता है, मैकोबलामाइन है, विटामिन सी वगैरह है कि जो स्पेशली न्यूरॉन्स के हेल्दीनेस के लिए जो जो ज़रूरी कंटेंट वगैरह है वो यहाँ पे जो है वो दिए हुए हैं। फिर छठा ऑप्शन है न्यूरोकाइंड गोल्ड के जो कैप्सूल्स आते हैं कि यहाँ पे देख रहे हैं कि जिसके अंदर मल्टीविटामिन और मल्टी मिनरल्स रहते हैं कि जो स्पेशली न्यूरॉन्स की हेल्दीनेस के लिए जरूरी कि जो यहाँ पे हमने सिम्टम्स देखे वो हो रहा है तो उसके लिए ये कैप्सूल भी काफ़ी यूजफुल साबित होता है। फिर अगर टैबलेट से ठीक नहीं हो रहा पेशेंट को तो आईवी थेरापी या फिर इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के लिए न्यूरोबियन फॉर्ट का इंजेक्शन आता है। पर यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि जब भी ये इंजेक्शन को आईवी में लगाया जाता है तो प्रॉपर जो है उसको डाइल्यूट करके ही लगाया जाता है जब भी आईवी में लगता है। और एक वीक में सिर्फ एक ही इंजेक्शन जो है वो लगाना चाहिए। मल्टीपल इंजेक्शन लगाने से साइड इफेक्ट या फिर और ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं because excessive vitamin से भी साइड इफेक्ट्स होती है, तो ये आपको खास ध्यान रखना है। फिर इसी का एक अलग ऑप्शन बनता है वो है न्यूरोकाइंड गोल्ड के इंजेक्शन कि जिसके अंदर पायरिडोक्सिन हाइड्रोक्लोराइड है, निकोटिनामाइड है और मैकोबालामाइन उसके अंदर प्रेजेंट है। तो ये भी सेम तरीके से लगता है, वीक में एक ही बार ये इंजेक्शन लगाना चाहिए। फिर आगे ऑप्शन बनता है कि अगर न्यूरॉन्स के कारण पेन भी हो रहा है आपको काफ़ी ज़्यादा, कि तलवों में जलन भी हो रही है और झनझनाहट के साथ साथ वहाँ पे दर्द भी रहता है कि जैसे हमने बात की कि सुई चुभने जैसा एहसास होता है, काफ़ी ज़्यादा दर्द भी रहता है वहाँ पे, तो उस वक्त ये रेसनर प्लस के टैबलेट जो वो पेशेंट को प्रिस्क्राइब किए जा सकते हैं। जैसे कि उसके अंदर रहता है प्रेगाबालिन रहता है, नॉरट्रिप्टिलाइन रहता है और मिथाइल कोबालामाइन रहता है कि जो विटामिन बी ट्वेल्व है। तो इसका जो डोज रहता है खासकर एक टैबलेट दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो है वो यूज़ की जा सकती है। नेक्स्ट ऑप्शन है कि अगर वो कॉम्बिनेशन यूज़ नहीं करना तो प्लेन ऑप्शन में भी रहता है प्रीगाबालिन 75 mg में कि ये प्रीगालिन करके यहाँ पे आप टैबलेट देख सकते हैं 75 मिलीग्राम के। तो एक टैबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार हर छः या आठ घंटे के टाइम इंटरवल पे ली जा सकती है। नेक्स्ट ऑप्शन है गाबापेंटिन का कि जो हंड्रेड मिलीग्राम के टैबलेट्स अवेलेबल होते हैं, तो वो भी सेम डोज में ली जाती है कि एक टैबलेट दिन में एक या फिर दो बार और दो टैबलेट्स के बीच में एटलीस्ट छः या आठ घंटे का टाइम इंटरवल रखना ज़रूरी बनता है। फिर अगर काफ़ी ज़्यादा पेन हो रहा है पेशेंट को तो उसको कंट्रोल करने के लिए वो टॉपिकली एक्सटर्नली ऑइंटमेंट भी लगा सकते हैं, जैसे कि एरिगाबा ऑइंटमेंट है, या फिर उसके ऑप्शन में दूसरा रहता है प्राइलॉक्स करके रहता है कि जिसके अंदर लिग्नोकेन और प्राइलोकेन खासकर रहता है और ये दिन में दो या तीन बार पेशेंट जो वो लगा सकता है। तो अब बात करते हैं कि कैसे प्रिस्क्राइब की जा सकती है। तो सबसे पहले आ, कोई ऐसे टैबलेट की जिसके अंदर बी ट्वेल्व वगैरह है बी फाइव है बी सिक्स वगैरह विटामिन है तो उसके लिए मैकोनर फॉर्ट का एक ऑप्शन रहता है तो ये प्रिस्क्राइब की जा सकती है। अगर ये आ, से भी ठीक नहीं हो तो जो दूसरा ऑप्शन हमने देखे थे काफ़ी सारे जैसे कि न्यूरोबियन फॉर्ट है मैक्स है न्यूरोकाइंड गोल्ड है तो उसमें से कोई भी एक प्रिस्क्राइब की जा सकती है। सेकंड न्यू साथ में समझे कि आईवी थेरापी भी देनी है या फिर इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन तो वीक में एक बार इंजेक्शन लगाया जा सकता है न्यूरोकाइंड गोल्ड इंजेक्शन। फिर तीसरा ऑप्शन बनता है कि अगर पेन भी हो रहा है तो उस वक्त आप प्रिस्क्राइब कर सकते हैं रेसनर प्लस टैबलेट। अगर पेन वगैरह नहीं है तो उस वक्त ये तीसरा ऑप्शन यूज़ करने की ज़रूरत नहीं रहती। और एरिगाबा ऑइंटमेंट भी सिमिलर तरीके से अगर पेन हो रहा है, दर्द काफ़ी हो रहा है तो ही ये लगन ये देना चाहिए, वरना ऊपर के दो ऑप्शन से भी प्रॉब्लम जो वो ठीक हो जाती है। तो वीडियो को ज़रूर से आप शेयर करें अलग अलग व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर और जो भी आपकी डिमांड है नेक्स्ट वीडियोस की, वो आप कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर सकते हैं। तो ऐसे ही समझो कि डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.